एक दिन नोबिता अपने स्कूल से घर आता है, हमेशा की तरह इस बार भी वो जियान से पिट कर आता है, अपने घर में आते ही वो डोरेमोन के पास जाता है ताकि वो जियान से बदला ले सके, लेकिन जैसे ही वो कमरे में अंदर आता है, वो देखता है कि डोरेमोन जमीन पर गिरा पड़ा है नोबिता डोरे मौन को बहुत उठाने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं उठता है आखिरकर अपना टाइम टेलिविजन निकालता है और डोरे मी जो कि डोरे मौन की बहन है उसको बलाता है डोरे मी उसे अच्छी तरह देखती है और फिर Nobita को समझाती है कि Doremon की बैटरी पूरी तरह से खराब हो चुकी है और इसलिएłęब Doremon कभी भी नहीं उठेगा इतना सुनते ही Nobita जोर जोर से रोने लगता है Nobita कहता है Doremi से क्या इसकी बैटरी फ्यूचर में नहीं मिल सकती डोरेमी फ्यूचर में जाकर बैटरी का पता लगाती है लेकिन उसे बैटरी नहीं मिलती है डोरेमी वापस आकर फिर नोबिता को समझाती है कि डोरेमोन ठीक हो सकता है अगर कोई रोबोटिक इंजिनिर फिर से डोरेमोन की बैटरी बना दे इतना सुनकर नोबिता चुप हो जाता है और अब वो पूरे दिल से पढ़ाई करने लगता है अब वो एक अच्छा रोबोटिक इंजीनिर बनना चाहता है ताकि भविश में डोरे मौन की नई बैटरी बना सके इसी तरह कैई साल गुजर जाते हैं अब नोबिता और उसके सभी दोस्त बड़े हो चुके हैं और नोबिता ने भी अपनी पढ़ाई पूरी कर ली है अपने कॉलेज के आकरी दिन नोबिता नोबिता शिजुका को शादी के लिए प्रपोस करता है लेकिन शिजुका उसे कुछ वक्त मांगती है इस पर सोचने के लिए अब जियान एक अमीर बिजनिसमेंट बन चुका है नोबिता की सारे दोस्त अच्छी नोकरी कर रहे हैं लेकिन नोबिता अभी भी अपने एक्सपेरिमेंट में व्यस्त रहता है वे अपना ज्यादतर वक्त डोरे मौन की बेटरी बनाने पर लगाता है क्योंकि किसी भी हालत में वे डोरे मौन को वापस पाना चाहता है नोबिता अभी भी वैसा ही चंचल सुवाब का है और शिजुका भी उसे पसंद करती है एक रात को शिजुका अपने माबाब के पास जाती है जो कि अब काफी बुड़े हो चुके हैं और उन्हें बताती है कि नोबिता उसे शादी करना चाहता है इतना सुनते ही शिजुका के पिता कहते हैं कि बेटी शिजुका नोबिता ते ज़्यादा नेक और साफ दिल का व्यक्ति तुम्हें कहीं और नहीं मिलेगा इसलिए तुम उसे शादी कर लो इतना सुनते ही शिजुका बहुत खुश होती है और नोबिता को फॉरण शादी के लिए हां कर देती है कुछ ही दिनों में नोबिता और शिजुका की शादी हो जाती है और वो दोनों अपनी जिंदिगी में बहुत खुशी से रहने लगते है शादी के कुछ दिन बाद शाम के वक्त शिजुका नोबिता को कॉफी देने के लिए कमरे में आती है नोबिता कुछ रिपेर कर रहा है तभी नोबिता चिलाता है मैंने कर दिखाया तभी डोरेमन उठता है और उठते ही नोबिता को कहता है कि नोबिता तुमने अपना हमवर किया या नहीं? यह देखते ही नोबिता और शिजुका के आँखों से आशू जलक पड़ते हैं और वो दोनों डोरे मॉन को खोशी से गले लगाते हैं और फिर नोबिता डोरे मॉन को सब कुछ समझाता है कि उसके साथ क्या हुआ था? और डोरे मॉन वो सब कुछ करता है चो नोबिता के उसे कहता है अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो इस कहानी को लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली को तद शेयर करें और इस चैनल को सपोर्ट करें जैहिंट बंदे मातरा झाल